Friends, welcome to our channel Study Basic. In this video, we will know some more interesting and basic concept of quadrants and how is related to complementary angles. Okay, so let's start my video. तो देखो यहाँ पे हमें क्या देखना है कि जैसे एक क्वाड्रेंट, इसको हम जैसे बोलते हैं, ये पूरा कार्टेशियन बोलते हैं इसको, ठीक है। एक्स, ये एक्स एक्सिस होता है, ये वाई एक्सिस होता है, ये निगेटिव एक्स एक्सिस है, ये निगेटिव वाई एक्सिस है, ये दोनों पॉजिटिव होंगे यहाँ तक। अच्छा, ये चीज़ हो गई। उसके बाद एक्स को हम क्या कहते हैं, तो हम थोड़ा सा बेसिक बताते रहे, बाकी कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री जब हम पढ़ेंगे तो जानेंगे कि एक्स को हम एब्सिसा बोलते हैं और वाई को ऑर्डिनेट बोलते हैं। इसको एब्सिसा और इसको ऑर्डिनेट बोलते हैं। इसको हम फर्स्ट कोऑर्डिनेट, फर्स्ट क्वाड्रेंट कहते हैं। क्वाड्रेंट क्यों कहते हैं? देखो ये फोर पार्ट्स में डिवाइड है और क्वाड मीन्स होता है फोर, यानी क्वाड्रेंट मीन्स क्या हो जाएगा वन फोर्थ। तो ये क्वाड्रेंट एंड ये सेकेंड क्वाड्रेंट, ये थर्ड क्वाड्रेंट एंड ये फोर्थ क्वाड्रेंट। फर्स्ट क्वाड्रेंट में जो होगा साइन कॉस टेन, ये सारी चीज़ें सारी पॉजिटिव होंगी, ऑल पॉजिटिव होंगी। सेकेंड क्वाड्रेंट में क्या होता है, सिर्फ साइन और साइन का उल्टा जो होगा तो कॉसेक, तो यानी जब साइन होगा तो फिर कॉसेक भी होगा, तो ये साइन और कॉसेक पॉजिटिव होगा। और थर्ड क्वाड्रेंट में क्या हो जाएगा, टेन थीटा, तो टेन का उल्टा क्या होता है, कॉट होता है, तो वो भी पॉजिटिव हो जाएगा। और फोर्थ क्वाड्रेंट में कॉस, तो कॉस का उल्टा क्या हो जाएगा, रिसिप्रोकल क्या हो जाएगा, सेक थीटा, तो ये भी यानी कॉस सेक, फोर्थ क्वाड्रेंट में कॉस और सेक, थर्ड में ये। तो इसके लिए हम याद भी कर सकते हैं ए एस टी सी, यानी फर्स्ट क्वाड्रेंट में ऑल पॉजिटिव, सेकेंड क्वाड्रेंट में साइन पॉजिटिव, तो साइन का उल्टा रिसिप्रोकल हमें याद रखना है कॉसेक थीटा, और थर्ड क्वाड्रेंट में टेन थीटा, तो टेन का reciprocal cot theta and cos, तो ये हो जाएगा कॉस का उल्टा सेक। तो ये ए एस टी सी करके भी हम याद रख सकते हैं। लेकिन फिर माइंड में आपको आया होगा कि ये क्यों होता है ऐसा, ये क्यों होता है, तो हम जानते हैं। चलो, जैसे कि आपको पता है, जैसे ये मैंने मान लिया कि थीटा, ठीक है, थीटा के सामने जो होता है क्या होता है, परपेंडिकुलर होता है। सिमिलरली ये हम इस थीटा से लगा हुआ इसको हम बेस मान लेंगे, और ये एच यानी हाइपोटेनस हो जाएगा 90 डिग्री के सामने, जैसे इसको हम 90 डिग्री कहते हैं, तो 90 डिग्री के सामने क्या हो जाएगा, बेस हो जाएगा, तो ये हाइपोटेनस हो गया। तो सॉरी 90 डिग्री के सामने जब हाइपोटेनस हो जाएगा तो इसको हम जब सॉल्व करेंगे तो परपेंड पी स्क्वायर यानी परपेंडिकुलर प्लस बी स्क्वायर यानी बेस स्क्वायर। तो यहाँ पे अगर ये चाहे माइनस हो या प्लस हो, यहाँ पे तो सिमिलरली दोनों प्लस हैं, देखो ये भी साइन प्लस वाली है और ये भी प्लस वाला था, तो दोनों प्लस हैं, तो पॉजिटिव ही आएगा। तो यहाँ पे अब आप देखिए, सपोज सपोज करिए क्या साइन थीटा की वैल्यू रखिए, कोई भी चीज़ होगा तो परपेंडिकुलर अपॉन हाइपोटेनस होगा। तो ये भी प्लस में है, ये भी प्लस में है, तो आंसर क्या आएगा, प्लस में आएगा। कॉस को देखोगे तो कॉस का भी बेस अपॉन जो हो जाएगा आपका, आपका हाइपोटेनस, तो ये भी प्लस में है और ये भी प्लस में है, तो ये तब भी प्लस आंसर आएगा। टेन में आप देखोगे तो परपेंडिकुलर अपॉन बेस होता है, तो भी ये प्लस है, प्लस है, तो भी आंसर प्लस में आएगा, प्लस बाई प्लस। तो हम ऐसे कोई भी नंबर ले लेंगे, कोई भी अगर ratio sine cos tan sec cosec cot कोई भी अगर लेते हैं तो क्या आएगा, पॉजिटिव में आएगा। लेकिन जैसे हम सेकेंड क्वाड्रेंट में पहुंचेंगे तो यहाँ पे देखिए थीटा है, इस थीटा को के सामने ये परपेंडिकुलर हो जाएगा, पॉजिटिव में है, कोई प्रॉब्लम नहीं। यहाँ देखिए ये नेगेटिव वाला है एक्स एक्सिस, तो ये नेगेटिव हो जाएगा। अब हम देखेंगे जब हम साइन थीटा का यूज करेंगे, अब यहाँ पे अगर हम जैसे कहें तो कोई भी नंबर ले लेते हैं, सपोज करो अगर मैं कोई एक नंबर लूँ, अगर एच को जैसे P square plus B square जैसे प्रूव करने के लिए कि ये पॉजिटिव क्यों होगा, यहाँ पे नेगेटिव है, तो अगर मैं सपोज करो मैंने माइनस थ्री ले लिया का स्क्वायर कर दिया, और यहाँ पे कोई भी नंबर ले लेता हूँ फाइव ले लेता हूँ, प्लस पॉजिटिव है तो, तो माइनस थ्री का स्क्वायर करोगे तो क्या हो जाएगा नाइन, क्योंकि कोई भी सम निगेटिव वैल्यू होती है वो स्क्वायर करने पे हमेशा पॉजिटिव वैल्यू देती है, इसीलिए अगर ये माइनस बी में भी रहेगा तो जो हाइपोटेनस होगा वो पॉजिटिव में ही आएगा, सब में पॉजिटिव में आएगा, क्योंकि उसका स्क्वायर होगा, क्योंकि वो पाइथागोरस थ्योरम के अकॉर्डिंग होगा, तो इसलिए जो आंसर आएगा वो पॉजिटिव में आएगा, तो इसलिए सारे हाइपोटेनस पॉजिटिव हो जाएंगे। तो यहाँ पे अगर हम सिमिलरली यहाँ पे देखेंगे तो sine theta is equal to perpendicular upon hypotenuse, तो यहाँ भी पॉजिटिव यहाँ भी पॉजिटिव, तो इसलिए साइन थीटा पॉजिटिव हो जाएगा। सिमिलरली कॉसेक थीटा भी हो जाएगा। लेकिन जैसे ही हम कॉस थीटा पर जाएंगे तो कॉस थीटा क्या होगा, बेस अपॉन हाइपोटेनस होगा, और बेस क्या है, निगेटिव है, और हाइपोटेनस पॉजिटिव है। तो आपको पता है कि निगेटिव प्लस पॉजिटिव अगर हम डिवाइड करेंगे पॉजिटिव से तो क्या होगा, वो आंसर निगेटिव में आएगा। तो इसीलिए लिखा गया है साइन और कॉसेक, बाकी सारे निगेटिव हो जाएंगे। एक और हम देख लेते हैं, जैसे tan थीटा लिखेंगे तो परपेंडिकुलर अपॉन बेस हो जाएगा, तो यहाँ भी, भी निगेटिव से डिवाइड होगा तो भी आंसर निगेटिव में आएगा, ठीक है। तो इसीलिए साइन और कॉसेक जो होगा सेकेंड क्वाड्रेंट में आपका पॉजिटिव होगा। अब इस क्वाड्रेंट में चलते हैं तो यहाँ पे टेन क्यों होगा, तो देखिए यहाँ पे जैसे साइन से अगर हम चलें तो यहाँ से थीटा देखेंगे तो ये परपेंडिकुलर हो जाएगा, ये आपका बेस है, ये अपन हाइपोटेनस है, तो sine theta is equal to perpendicular upon hypotenuse, तो यहाँ एक निगेटिव एक पॉजिटिव हो गया, ठीक है। तो ये क्या हो जाएगा, फिर वही सिमिलरली वही चीज़ हो जाएंगी कि ये आपस में कट, अगर डिवाइड करोगे तो माइनस प्लस माइनस हो जाएगा, माइनस को डिवाइड करोगे जब, और अगर हम टेन को करें तो परपेंडिकुलर अपॉन बेस होता है, तो यहाँ माइनस को माइनस से जब डिवाइड करोगे तो वो अपन आपस में कैंसिल आउट हो जाएंगे, तो पॉजिटिव साइन देंगे। और टेन का जस्ट रेसिप्रोकल क्या होता है, कॉट थीटा होता है, तो ये चीज़ हो जाएगी। सिमिलरली फोर्थ क्वाड्रेंट में अगर हम चलेंगे तो कॉस का होगा, कैसे, देखिए हमें बताया गया है कि क्या होता है, बेस अपॉन हाइपोटेनस, और बेस यहाँ पे क्या है, पॉजिटिव है, हाइपोटेनस तो ऑलरेडी पॉजिटिव रहेगा, वो हमेशा रहता है, तो ये भी प्लस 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 आ जाएगा, तो कॉस का जस्ट रेसिप्रोकल क्या हो जाएगा, सेक थीटा, तो वो भी आपका पॉजिटिव में हो जाएगा। तो आई होप ये पॉजिटिव नेगेटिव का खेल समझ में आ गया होगा कि ये क्यों मैंने लिखा ये ऑल पॉजिटिव, ये यहाँ पे साइन पॉजिटिव, यहाँ पे tan पॉजिटिव, यहाँ पे कॉस, यानी उसका जस्ट रेसिप्रोकल भी हम साथ में लिखते चलेंगे। यहीं से ये फार्मूला बन गया। तो मैं चाहता तो डायरेक्ट फार्मूला बता देता, लेकिन मुझे लगा कि आपको ये भी पता होना चाहिए कि ये क्यों हुआ, कॉन्सेप्ट ये पता होना चाहिए कि ऐसा आखिर होता क्यों है कि ये इसमें पॉजिटिव होगा, यहाँ पे साइन ही सिर्फ पॉजिटिव होगा। तो वो मैंने अपनी तरफ से मैंने कोशिश की है समझाने की, और मैं उम्मीद करता हूँ कि आपको समझ में भी आ गया होगा। चलते हैं उसके आगे देखते हैं इसमें। तो देखिए जैसे इसमें यहाँ पे फिर से मैंने वही x axis, y axis, minus x axis और नेगेटिव, और यहाँ पे भी माइनस वाई एक्सिस। तो और तो हम ये देखेंगे जैसे यहाँ से अगर हम स्टार्ट करेंगे तो ये ज़ीरो डिग्री है। अगर हम यहाँ पे एंगल देख लेते हैं कि कौन सा एंगल हम कौन से क्वाड्रेंट में ले जाएगा, तो ये पता है, ये भी देखो परपेंडिकुलर है, ये भी परपेंडिकुलर, तो 90 90 90 टोटल 360 हो जाएगा। तो अगर हम कहें ज़ीरो डिग्री है, तो अगर हम थीटा को Acute angle समझते हैं, ठीक है, अगर हम कोई भी 20 30 लेट से 50 कोई भी अगर हम एंगल ले लेते हैं, तो उसमें अगर हम ज़ीरो डिग्री में प्लस थीटा करेंगे, ठीक है, ज़ीरो डिग्री में मान लो हम 70 भी करते हैं, इवन 89 भी करोगे तो वो भी एक Acute angle रहेगा, तो इसके जस्ट यहीं पे रह जाएगा, मतलब उधर नहीं जाएगा, 90 डिग्री से उस पार नहीं जाएगा। तो Acute angle में अगर हम ज़ीरो डिग्री में अगर हम कुछ Acute angle ऐड करेंगे तो फर्स्ट क्वाड्रेंट में रहेगा। ऐसे ही 90 डिग्री जैसे ये है, ठीक है, यहाँ से अगर हम कुछ भी माइनस करेंगे, सपोज करो अगर माइनस वन भी करेंगे तो हम इधर इसी क्वाड्रेंट में रह जाएंगे, जाहिर सी बात है, तो 90 माइनस थीटा भी यही होगा। और यहाँ देखिए जैसे जब हम पूरा ऐसे चले आएंगे तो देखिए यहाँ पे 360 तक, या जैसे 270 से जब यहाँ तक जाएंगे तो ये 90 ऐड होगा तो 360 आएगा। अब अगर हम कुछ भी 360 में ऐड करते हैं तो क्या हो जाएगा, वो हम सीधा यहाँ पहुँच जाएंगे, 360 प्लस थीटा, यानी फिर से हम फर्स्ट क्वाड्रेंट में पहुँच जाएंगे। तो ये ऐसे पूरा जो है साइकिल चलती रहती है। सेकंड क्वाड्रेंट में क्या होगा, तो 90 माइनस थीटा तो इसमें आ जाएगा, लेकिन 90 से जैसे भी प्लस हम करेंगे, कुछ भी करेंगे, प्लस वन करेंगे कुछ भी, क्योंकि वो Acute angle रखेंगे हम उसको, तो 90 प्लस थीटा जो हो जाएगा वो सेकंड क्वाड्रेंट में हो जाएगा, और 180 माइनस थीटा भी आपका सेकंड क्वाड्रेंट में हो जाएगा, क्योंकि जैसे 180 ये है, अगर इसमें से माइनस करेंगे तो आपका सेकंड क्वाड्रेंट में रहेगा, 180 को तो आपको यहाँ समझना नहीं है, और अगर हम कुछ प्लस करेंगे तो फिर आपका इसमें आ जाएगा, ठीक है। ये आपको जो कॉम्प्लीमेंट्री एंगल में जैसे 90 माइनस थीटा 90 प्लस थीटा, तो ये भी आपको माइंड में रहना चाहिए कि वो हालांकि इस क्लास में, class x में नहीं आपको काम आएगा, लेकिन जैसे पता होना चाहिए कि अगर जब सेकंड क्वाड्रेंट में आएगा तो साइन 90 प्लस थीटा होगा तो वो क्या होने वाला है, पॉजिटिव होने वाला है, जैसे कि यहाँ पे बताया गया। लेकिन अगर हम यहाँ पे कॉस की बात करेंगे, कॉस 90 प्लस थीटा, तो वो तुरंत नेगेटिव हो जाएगा, क्योंकि यहाँ पे सेकंड क्वाड्रेंट में क्या होता है, साइन और कॉसेक ही पॉजिटिव होता है, इसीलिए ये वाला मेथड भी समझाया गया और ये समझाया जाता है। लेकिन अभी तो आपके सिलेबस में सिर्फ 90 माइनस थीटा वाला कॉन्सेप्ट है, sine 90 minus theta, cos 90 minus theta, sec 90 minus theta, यही सारे हैं। लेकिन जब आगे क्लास में, जब फर्दर आप क्लास में चलोगे या और भी कोई अगर वीडियो देख रहा हो, तो इसलिए उसके लिए भी मैंने ये थोड़ा सा मैंने एक्स्ट्रा उसमें डाल दिया है ताकि ये समझ पाओ कि जब अभी तो 90 माइनस थीटा का कॉन्सेप्ट चल रहा है, लेकिन जब 90 प्लस थीटा जाओगे या उससे भी ज़्यादा आगे जाओगे तो फिर कैसे करना है, उसको हमें कब माइनस रखना है कब प्लस रखना है, तो ये मैंने यहाँ पे समझा दिया है। और 360 के प्लस में भी हो, जैसे अगर 360 से भी ज़्यादा होगा तो हम 360 के मल्टीपल में चलेंगे, क्योंकि 360 से अगर हम प्लस करेंगे कितना भी, अगर उस हम प्लस करते हैं 360 प्लस थीटा तो हम फर्स्ट क्वाड्रेंट में, और उसमें से भी ज़्यादा अगर हम निकल गए, यानी अगर हम पाँच फाइव हंड्रेड फोर्टी से भी ज़्यादा निकल जाते हैं तो वो कैसे कैसे क्वाड्रेंट में इसी अकॉर्डिंग हम डिवाइड करेंगे, वो आगे आने वाले वीडियो में बताया जाएगा अच्छे से। फिर हम यहाँ पे थर्ड क्वाड्रेंट भी देख लेते हैं। तो थर्ड क्वाड्रेंट में जैसे 180 से प्लस कुछ भी करेंगे तो वो 180 प्लस थीटा इसमें आ जाएगा। सिमिलरली ये देखो 270 है, तो यहाँ से जैसे हम जाएंगे तो 270 माइनस थीटा हो जाएगा इधर, और इधर जाएंगे तो फिर फोर्थ क्वाड्रेंट में पहुँच जाएंगे, 270 प्लस थीटा जब रहेगा कुछ, कोई भी थीटा अगर ऐड होता, थीटा का मतलब यहाँ पे कोई भी Acute angle हम अगर इसमें ऐड करेंगे तो वो फोर्थ क्वाड्रेंट में पहुँच जाएंगे तुरंत। यहाँ अगर हम 360 जैसे यहाँ होता है, अब इससे ऊपर जाएंगे तब तो हम फर्स्ट क्वाड्रेंट में निकल जाएंगे अगर कुछ भी प्लस करेंगे, और इससे माइनस करेंगे तो फिर हम फोर्थ क्वाड्रेंट में रह जाएंगे। अगर कोई थीटा है जैसे, और इसमें सॉरी जीरो डिग्री है और जीरो डिग्री ये था और ये 360 डिग्री भी है, तो यहाँ से अगर हम वापस आ रहे हैं तो वो माइनस करेंगे तो वापस आकर के फोर्थ क्वाड्रेंट में पहुँच जाएंगे, अगर प्लस करेंगे तो फर्स्ट क्वाड्रेंट में पहुँच जाएंगे। That's all for today. I hope you will be understood these concepts. If you understood, uh, these concepts and like my video, so please like, share and subscribe, and don't forget to hit the bell icon. Okay, see you in next video with some more basic concept of trigonometry. Okay, bye bye.